तो दोस्तों मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं YTR Tech। तो यार काफ़ी बेहतरीन iOS इंस्पायर्ड थीम आपके साथ शेयर करने वाला हूं। यार वीडियो पसंद आएगी लाइक ज़रूर कीजिएगा। वीडियो के लाइक का टारगेट है 500 लाइक्स का, आई होप आप पूरा कर देंगे। तो बात करें यहाँ पर पहले थीम की, तो आपको कुछ इस प्रकार का चार्जिंग एनिमेशन लॉक स्क्रीन में देखने को मिलेगा और यहाँ पर ऊपर से आप कंट्रोल सेंटर को स्वाइप डाउन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कुछ टॉगल्स देखने को मिल जाते हैं। डबल टैप करके आप अपना म्यूजिक कंट्रोल ला सकते हैं, जो काफ़ी सिंपल एंड नाइस है। लेफ्ट हैंड साइड में आपको कुछ टॉगल्स मिल जाते हैं विजिट, जिन्हें कस्टमाइज भी कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको नीचे टॉर्च एंड कैमरा एंड एक विजिट ऊपर की तरफ मिल जाता है। यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार के आइकॉन्स देखने को मिल जाते हैं जो कि iOS इंस्पायर्ड हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल iOS जैसे ही लगते हैं। और यहाँ पर आपको कुछ जो है कंट्रोल्स मिल जाते हैं जिससे आप वॉलपेपर को चेंज कर सकते हैं, ब्लर कर सकते हैं और नीचे का डॉक चेंज कर सकते हैं, ऊपर नीचे ला सकते हैं। तो कुछ कस्टमाइजेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको यार बहुत ही बेहतरीन विजेट देखने को मिलते हैं। यार one of the best widget हैं iOS theme के, तो आपको सारे विजेट यहाँ पर मिल जाते हैं। और यही नहीं, आपको यहाँ पर screen time and focus mode भी देखने को मिलता है, जिससे आप जो अपनी ऐप्स को लॉक कर सकते हैं। आपको मालूम ही होगा Focus Mode क्या है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी बेहतरीन थीम है। तो कंट्रोल सेंटर आपको कुछ इस प्रकार का देखने को मिल जाता है। ठीक ठाक लगता है मेरे हिसाब से, कोई इशू आपको नहीं आने वाला। और यार यहाँ पर अगर हम बात करें वॉल्यूम कंट्रोल की, तो वॉल्यूम कंट्रोल भी आपके चेंज हो जाते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर डिज़ाइन जो है वो चेंज हो जाता है, जो मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। तो यहाँ पर दोस्तों सेटिंग्स में आपको काफ़ी चेंजेस देखने को मिलेंगी। आप देख सकते हैं iOS बेटा प्रो जो भी आपने यहाँ पर देख लीजिए लिखा है। और यार जो सेटिंग्स है और जो टॉगल्स है यहाँ पर बिल्कुल iOS जैसे ही देखने को मिलते हैं, पर थोड़ा सा कलर चेंज है। तो यार काफ़ी बेहतरीन थीम है। और यार यहाँ पर one of the best boot animation देखने को मिलता है। अगर आपका डिवाइस बूट एनिमेशन को सपोर्ट करता है तो आपको यहाँ पर one of the best iOS inspired जो है वो बूट एनिमेशन देखने को मिलेगा, जो कि मेरे को यार बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। एक बार यार ये बूट एनिमेशन ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बात करें इस थीम के नाम की, तो iOS 14 बेटा प्रो इस थीम का नाम है। ये आपको थीम स्टोर में मिल जाएगा। यार इन केस ये अप्लाई नहीं होता है तो आप सिंपली जो है वो थीम स्टोर में जाकर एक बार डेटा को क्लियर कर दीजिए। तो अगर आप यहाँ पर क्लियर कर देंगे तो ये थीम जो है वो चल पड़ेगा। तो यह बात करें यहाँ पर सेकंड थीम की, तो बहुत ही सिंपल थीम है ये, ये भी iOS इंस्पायर्ड है। यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार के जो है विजिट मिल जाते हैं, बहुत ही simple and unique and nice है। यहाँ पर भी आपको दोस्तों जो है focus mode and screen on time का डैशबोर्ड देखने को मिल जाता है, जो कि वन ऑफ द बेस्ट है। और यही नहीं, आपको यहाँ पर जो कंट्रोल सेंटर तो नहीं, यहाँ पर जो वॉल्यूम कंट्रोल है बिल्कुल सेम ही मिलते हैं प्रीवियस थीम जैसे, पर काफ़ी अच्छे लगते हैं। और यहाँ पर आइकॉन्स भी जो है वो डिफरेंट हैं, थोड़े से डिफरेंट आइकॉन्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर जो कंट्रोल सेंटर है वो थोड़ा सा चेंज किया गया है, आप देख सकते हैं लगभग यह जो है वो सेम ही थीम है, पर थोड़ी बहुत इधर उधर की चेंजेस लाई गई हैं। सेटिंग्स में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको iOS ही देखने को मिल जाता है, iOS लाइट, जो कि यार काफ़ी बेहतरीन लगता है। और यहाँ पर iOS के जो टॉगल्स हैं बिल्कुल सेम देखने को मिल जाते हैं, तो ये जो है वो काफ़ी अच्छी बात है, बिल्कुल सेम ही कलर आपको देखने को मिल जाता है। तो अगर आपका डिवाइस बूट एनिमेशन को सपोर्ट करता है तो यार यहाँ पर आपको नॉर्मल जो है वो एक बूट एनिमेशन देखने को मिलेगा, एप्पल का लोगो। प्रीवियस बूट एनिमेशन ज़्यादा अच्छा है उस थीम में, तो वो ज़रूर ट्राई कीजिए। इसमें भी ठीक ठाक है, पर ये थीम जो है वो काफ़ी सिंपल एंड प्लेन है, तो ये जो है वो थोड़ा सा मेरे को फास्ट भी लगा थीम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का जो है वो आपको एप्पल का बूट एनिमेशन मिल जाता है। तो बात करें दोस्तों इस थीम के नाम की, तो iOS लाइट इस थीम का नाम है। अगर अप्लाई नहीं होता है जैसा मैंने बताया है, थीम ऐप का डेटा एक बार क्लियर कर दीजिए तो आप अप्लाई कर पाएंगे। तो यार ये सारी इंफॉर्मेशन थी। तो यार आज के लिए।